Bigg Boss 14 पे तोड़ी Nia Sharma ने अपनी चुप्पी। आइए जानते हैं कि आखिरकार Nia Sharma क्यों नहीं बनना चाहती हैं Bigg Boss सीजन 14 का हिस्सा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काजल सिंह और आपका स्वागत करती हूं बिग हेडलाइंस में। दोस्तों, अगर हम बात करें टेलीविजन की नागिनी यानी कि Nia Sharma के बारे में, तो उनको Bigg Boss सीजन 14 के मेकर्स लगातार अप्रोच कर रहे हैं शो में जाने के लिए, लेकिन ऐसे में Nia Sharma शो का हिस्सा नहीं बनना चाहती हैं। क्या रीजन हो सकता है? वेल, मैं आपको बता दूं कि Nia Sharma को जो अमाउंट पे की जा रही है, Nia Sharma उससे बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं है, जिसके चलते Nia Sharma शो का हिस्सा नहीं होना चाहती हैं। पहले Nia Sharma तैयार थी शो का हिस्सा बनने के लिए, लेकिन खबरें आ रही है कि जब से जेनिफर विगेट को 3 करोड़ रुपीस का ऑफर किया गया था 1 वीक के लिए, तभी से Nia Sharma जो है नाराज हो गई थी मेकर्स से, क्योंकि अगर जेनिफर को इतना अच्छा खासा अमाउंट दिया जा रहा है तो Nia Sharma को क्यों नहीं। Nia का कहना था कि उनको भी उतना ही अमाउंट चाहिए जितना जेनिफर को ऑफर किया गया था, लेकिन मेकर्स Nia के इस बात से रेडी नहीं हुए, जिसके बाद Nia Sharma ने अपना Bigg Boss सीजन 14 में जाने का फैसला बदल लिया। इसी के चलते Nia Sharma अब Bigg Boss सीजन 14 का हिस्सा नहीं होने वाली हैं। वैसे तो 3 ऑफ अक्टूबर से ये शो जो है ऑन एयर हो जाएगा और आपको बहुत सारे contestant इस शो में नजर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं Nia Sharma की कमी आपको जरूर महसूस होने वाली है। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए Nia Sharma ने जो डिसीजन लिया है वो सही है या फिर गलत। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है मैं आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहूंगी। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देखना है तो हमारे पेज को लाइक करें। Thank you so much.